Hello friends, welcome to INDIANSTUDY. INDIANSTUDY पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो यूपीएसआई की 20 नवंबर में फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम हुआ है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं सेकंड फेज जो है वो आज से स्टार्ट हो चुका है। 20 नवंबर की फर्स्ट शिफ्ट आपकी संपन्न भी हो चुकी है। तो मैं कुछ क्वेश्चंस यहाँ से लेकर के आया हूँ और कुछ ऐसे एक्स्ट्रा टॉपिक जो आपके ये वाले फेज में ऐड हुए हैं तो उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि ग्रामर वाले जो आपके टॉपिक थे वो लगभग हिंदी में बहुत सारे टॉपिक जो है वो आपको अलग से देखने को मिल रहे हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ से आपको बहुत सारी चीज़ें पता चलेंगी किस किस टॉपिक से आपके क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। एक बार फिर मैं आपसे बोलूँगा, जो भी फर्स्ट नवंबर या 20 नवंबर की फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम देकर के आया है तो कमेंट बॉक्स में बताना कि ऐसे क्वेश्चंस जो मैं आपको वीडियो में बता रहा हूं वो पूछे गए थे कि नहीं पूछे गए थे, क्योंकि अभी तक मैं जितने भी आपको वीडियो प्रोवाइड करवा रहा हूँ यूपीएसआई के एनालिस्ट से लेकर, वो सारे मैं बिल्कुल जेन्युइन क्वेश्चंस प्रोवाइड करवा रहा हूँ, आप सभी लोग जानते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब की गई थी, जो कि चौदह अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे में की गई थी। हिंदी से क्वेश्चन था कि तिरंगा में समास आपसे पूछा था, तो तिरंगा में आपका दिग्गु समास है, तो लगातार समास से क्वेश्चंस आपको देखने को मिल रहे हैं, तो ये क्वेश्चंस पूछा था। एतेब का आपसे संधि विग्रह पूछा था कि एतेब का संधि विग्रह क्या होता है, तो विसर्ग संधि होती है अथा प्लस एव, तो यहाँ पर अथा प्लस एव आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। हिस्ट्री से आपका क्वेश्चन था कि संताल विद्रोह कब हुआ था, ये वाला क्वेश्चन आज की शिफ्ट में देखने को मिला, जो कि 1855 में हुआ था, है ना, तो ये क्वेश्चन आपको देखने को मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप उत्तर प्रदेश के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अनअकैडमी आप लोगों के लिए लगातार कोर्स चलाती रहती है। आप सभी लोग जानते हैं लेखपाल की वैकेंसी बहुत जल्दी आने वाली है, तो अनअकैडमी पर आपको लेखपाल का भी बैच देखने को मिल जाएगा। यूपी पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी आने वाली है, तो अनअकैडमी पर आपको यूपी पुलिस कांस्टेबल का भी बैच उनतीस नवंबर से जो स्टार्ट हो रहा है वो देखने को मिल जाएगा। पीईटी की तो हर छह महीने में होना है, 2022 में होना है, इसका भी कोर्स देखने को मिल जाएगा। या उत्तर प्रदेश के अंदर जितने भी आगामी एग्जाम है सभी के कोर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। अब इसके लिए आपको केवल और केवल एक बार सब्सक्रिप्शन परचेज करना है, हर कोर्स के लिए अलग से पैसे नहीं देने आपको, जो कि अदर प्लेटफॉर्म आपसे लेते हैं। तो आपने यूपीपीएससी, यूपी ट्रिपल एससी कैटेगरी के अंदर सब्सक्रिप्शन परचेज कर लिया, उस कैटेगरी में जितने भी कोर्स चलाए जा रहे होंगे आप सभी को एक्सेस कर पाओगे, जो कि अनअकैडमी की सबसे खास बात है। देख लीजिए, ये आपका यूपी पुलिस कांस्टेबल का बीर complete batch for UP police constable 29 November से स्टार्ट हो रहा है। इसमें भी आप क्या कर सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं। लेखपाल का भी बैच देख सकते हैं, पीईटी का भी बैच देख सकते हैं, आगामी जितनी भी वैकेंसियां हैं सभी का बैच बैच में आप एनरोल कर पाओगे। सब्सक्रिप्शन आपको एक बार परचेज करना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जरूर से आप परचेज कीजिएगा। परचेज करने के दौरान Refrral Code का ऑप्शन आएगा तो अपने चैनल का नाम विदाउट स्पेस, हम बता दे रहे हैं आपको, विदाउट स्पेस आपको अप्लाई करना है। क्या? INDIANSTUDY। क्या sir? I N D I A N Indian S T U D Y INDIANSTUDY, ये आपको अप्लाई करना है। जैसे ही आप अप्लाई करोगे इंस्टेंट आपको दस परसेंट का डिस्काउंट भी प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, सगोस अघोष से प्रश्न आए थे और ये पूरा वर्णमाला टॉपिक फर्स्ट फेज में कहीं भी आपको देखने को नहीं मिला। वर्णमाला से फर्स्ट फेज में एक भी क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिला, लेकिन सेकंड शिफ्ट में ये वाला या सेकंड फेज में ये वाला टॉपिक ऐड कर दिया गया है। वर्णमाला से आपको लगातार क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं। तो वर्णमाला से आपका सगो सगोस क्वेश्चंस आपको देखने को मिला था सगो सगोस से। अनूठा का आपसे विलोम शब्द पूछा था कि अनूठा का विलोम शब्द क्या होता है, तो सामान्य होता है अनूठा का विलोम शब्द। ठीक है, कोविड नाइनटीन से करंट से केवल मात्र एक क्वेश्चन था, वो था कोविड नाइनटीन से, तो ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था। विशेषण से भैया चार क्वेश्चंस पूछे गए, मैं बोल रहा हूं कि ग्राम ग्रामर से बहुत ज्यादा क्वेश्चंस पूछे गए, तो विशेषण से आपको चार क्वेश्चंस देखने को मिले थे आज की शिफ्ट में। विशेष ऐसा नहीं कि विशेषण कितने प्रकार के होते हैं, वो तो हर कोई बता देगा चार प्रकार के होते हैं। शब्दों में आपसे विशेषण पूछा गया था, है ना। एक सेंटेंस आपसे लिख दिया और पूछा कि इसमें विशेषण शब्द कौन सा है, विशेष शब्द कौन सा है, प्राविशेषण क्या है, तो ये सारी चीज आपसे पूछी गई थी। तो एक बार आप देख करके जाना, मैंने विशेषण बहुत अच्छे से पढ़ाया हुआ है। आप डालना विशेषण बाय INDIANSTUDY, दो तीन वीडियो आपको दिख जाएंगी दस दस मिनट की, आप देख लीजिएगा, आपका काम हो जाएगा। चौथा विश्व हिंदी सम्मेलन। अच्छा, विश्व हिंदी सम्मेलन अभी तक जितने भी हुए हैं आप उनको रट करके चले जाओ, हो सकता है कि मैं वीडियो प्रोवाइड करवा दूं आपको, ठीक है। तो चौथा विश्व हिंदी सम्मेलन आपसे पूछा था जो कि मॉरिशस में हुआ था, ये वाला क्वेश्चन आपको देखने को मिला। मौलिक कर्तव्य और डीपीएसपी में क्या कॉमन है, ये क्वेश्चंस आपको आज पॉलिटी से देखने को मिला। अनुच्छेद से भी आपके क्वेश्चंस आए थे, लगभग अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति वाला अनुच्छेद था जो कि अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस और तीन सौ अड़तीस ए है, तो वो क्वेश्चंस आपको देखने को मिला था। मौलिक कर्तव्य और डीपीएसपी में कॉमन क्या है आप सभी लोग जानते हैं, पर्यावरण संरक्षण डीपीएसपी में अड़तालीस ए में दिया है और जबकि मौलिक कर्तव्य में तो दिया ही हुआ है अनुच्छेद इक्यावन ए में, है ना, तो यही चीज कॉमन है। पंचायती राज व्यवस्था से एक क्वेश्चन देखने को मिला था तो उसका अनुच्छेद चालीस होता है, ये आप सभी लोग जानते हैं। साइंस से क्वेश्चंस देखने को मिला था कि प्रोटीन का संश्लेषण किस रूप में होता है, तो राइबोसोम में होता है, है ना, तो ये क्वेश्चंस देखने को मिला था। जल दिवस कब मनाया जाता है, ये आज का एक क्वेश्चंस देखने को मिला है, तो जल दिवस बाईस मार्च को मनाया जाता है, तो ये क्वेश्चंस आपको देखने को मिला है, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चंस जो मुझे मिले हैं तो मैंने आपके सामने यहाँ पर डिस्कस कर दिए। अब यहाँ पर ये चीज समझो, ठीक है, अगर आपने एपीजीपी यानी कि समांतर श्रेणी और हरात्मक सॉरी गुणोत्तर श्रेणी अगर आपने नहीं पढ़ी हो तो यार कहीं से भी यूट्यूब पे कई टीचरों ने पढ़ा दी है और बहुत सारे टीचरों ने बहुत अच्छी अच्छी पढ़ाई है, ठीक है। किसी भी एक टीचर की आप एक वीडियो देख लेना, आपके पांच नंबर का काम हो जाएगा, क्योंकि दो क्वेश्चंस लगातार आपको देखने को मिल रहे हैं। पाई चार्ट से तीन क्वेश्चंस आ रहे हैं, तीन क्वेश्चंस ग्राफ से आ रहे हैं। अगर आपको सॉल्व करना नहीं आता है तो एक बार वीडियो देख के चला जाओ, जिसकी भी आगामी दिनों में एग्जाम है, तो ये समझ लो तीन तीन छह और दो आठ, आठ दूनी सोलह और चार बीस नंबर आप यहीं से पक्के कर लोगे मैथ के, ठीक है। मैथ का मैथ का जो लेवल है वही है, इजी टू मॉडरेट। बस जो सब बच्चे कह रहे हैं कि सर कैलकुलेशन वाली आ रही है, तो उन क्वेश्चन से आपको बचना है, कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन से बचना है, मार्क पर रिव्यू करके आगे बढ़ना है। जो क्वेश्चंस आपके सिंपल हो उनको पहले करना है, एंड में जितना समय बचे तो कर लेना। मैथ के जो क्वेश्चन छोड़ करके गए थे, ना बचे तो तुक्का मार के आगे बढ़ जाना और पेपर सबमिट कर देना, ठीक है। हाँ, जो कह रहा हूं वो बिल्कुल सही है। क्वेश्चंस पूरे 160 करके आने हैं, तो मैं छोड़ के नहीं आना। जो क्वेश्चंस 160 करके नहीं आ रहा वो अपने आप पैर पे कुल्हाड़ी मार रहा, अब ये समझ लो। वर्णमाला से चार क्वेश्चंस देखने को मिले, जो कि बहुत बड़ी बात है। वर्णमाला आपको पूरे फर्स्ट फेज में एक मात्र क्वेश्चंस देखने को नहीं मिला था, है ना। और ये वाले फेज में स्टार्टिंग होते ही आपको वर्णमाला क्वेश्चंस, वर्णमाला से क्वेश्चंस देखने को मिल गया, तो ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि वर्णमाला सिंपल सा टॉपिक है, एक बार पढ़ लोगे तो आरास, आसानी से आप क्वेश्चंस के आंसर दे सकोगे। तो मैंने वर्णमाला भी पढ़ाया हुआ है, आप देखिएगा, आपको मजा आ जाएगा। अनेकार्थी शब्दों से आपको दो क्वेश्चंस देखने को मिले थे, छंद से आपका एक क्वेश्चंस देखने को मिला। एक्चुअल में पर्टिकुलर क्या क्वेश्चन है बच्चा नहीं बता पा रहा है ना। जितने क्वेश्चंस बताए मैंने आपके समक्ष पेश कर दिए, और नाइट तक जितने मेरे first second third question third shift से क्वेश्चंस आ जाएंगे तो नाइट में वीडियो अपलोड करूंगा, ये आप सभी लोग जानते हैं। उपसर्ग प्रत्यय से लगातार आपको दो क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं। रीजनिंग आपकी मॉडरेट लेवल की आ रही है, बच्चों की शिकायत जो पहले दिन से है, रीजनिंग में कुछ क्वेश्चंस आपको जीके के भी मिल रहे हैं और मैथ में कुछ क्वेश्चंस आपको रीजनिंग के भी मिल रहे हैं। मैथ पूरे चालीस नंबर की नहीं आ रही है, आप मान करके चलो जो प्रॉपर मैथ आ रही है वो आ रही है मैक्सिमम बत्तीस से पैंतीस क्वेश्चंस के बीच, बस ये मैक्सिमम है। बाकी ज्यादातर पोर्शन आपको जीके का देखने को मिल रहा है, क्योंकि मैथ के पोर्शंस में भी जीके डाल दी और जीके रीजनिंग के भी पोर्शन में आपको जीके डाल दी, तो ये क्वेश्चंस आपको इस तरीके से देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो लगातार आपको आ, मैं एनालिसिस दे रहा हूं। अगर आपको मेरी वीडियो से बहुत ज़्यादा हेल्प मिल रही है तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करो अपने दोस्तों में, और अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो सब्सक्राइब, पैसे तो लग नहीं रहे, ठीक है। तो अब मैं नाइट में एक वीडियो अपलोड करूंगा जिसमें 20 नवंबर की ऑल शिफ्ट में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चंस मैं आपको बता दूंगा, बिल्कुल जेन्युइन, ठीक है। तो इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि आप जेन्युइन चैनल या जो भी एनालिसिस कर रहा है, सही एनालिसिस कर रहा है, उसी के एनालिसिस को देखो। तीन तीन चार चार घंटे का एनालिसिस देखने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि समय हमारे पास इतना है नहीं है, ठीक है। चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूं। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।